नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसी टिप्स और ट्रिक्स की जिसके माध्यम से हम चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा याद रख सकते हैं। जैसे आपकी यूपीएससी की जर्नी में ऐसा होता है कि आप कई बार चीज़ें पढ़ते हो लेकिन याद नहीं होती है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे जैसे मैं किस प्रकार चीज़ों को याद रखता हूँ, प्री और मेंस में ऐसे डाटा फैक्ट ऐसे कोटेशन होते हैं जिनको मैं अपनी दीवार पर लिख के आसानी उनको बार बार याद कर सकता हूँ। जो चीज़ें मेरे सामने रहती है वो चीज़ें हमेशा याद रहती है। तो ये टिप्स और ट्रिक्स आप भी अपना सकते हो। तो हम देखेंगे अभी, जैसे ये मैप है तो मैं अक्सर क्या करता हूँ, जो भी करंट अफेयर में चीज़ें चर्चा में रहती है और मुझे मैपिंग करनी होती है उनकी, तो मैं मैप के ऊपर कुछ ऐसा चिपका दूंगा या उस पर लिख दूंगा जिससे मुझे बार बार याद रहेगा। जैसे अभी आप जानते हो कि यहाँ पे आप देखना अफगानिस्तान है, तो अफगानिस्तान में अभी काफ़ी जियोपॉलिटिक्स सिनेरियो उसमें बदलाव आ रहा है, काफ़ी वहाँ पे समस्या आ रही है, तो काफ़ी शहर वहाँ की चर्चा में है। तो मैं क्या करता हूँ, जैसे न्यूज़पेपर में पढ़ता हूँ तो उनको जैसे यहाँ पे हेरात है, ठीक है, काबुल है, इनको क्या करता हूँ यहाँ पे लिख देता हूँ। और अक्सर आप देखते हो जैसे ज्योग्राफी में क्या होता है, कई बार कहीं ज्वालामुखी या भूकंप आते हैं, जैसे विशेषकर इंडोनेशिया वाले में आते हैं, तो कहाँ पे ऐसी घटनाएं होती है, आप उनको मैप में क्या करो, लोकेट कर दो। उससे क्या होगा, वो चीज़ें यहाँ पर रहेगी, आपको याद रहेगी। दो फायदे हैं यहाँ पे, एक तो आपकी मैपिंग सही रहेगी और आप उस डाटा या फैक्ट को भी याद कर सकते हो। मैंने अक्सर बहुत देखा है, जैसे इसमें आप ये चीज़ भी कर सकते हो, जैसे बहुत सारे लोगों का एक कमेंट रहता है कि सर यूपीएससी प्रीलिम्स में या आप देखते हो कि मैपिंग के क्वेश्चन काफ़ी आते हैं, तो उनका भी एक तरीका है कि जैसे आप दीवार पर जो मैप लगा होता है उस पर आप लोकेट कर लो, जैसे यहाँ पे ब्लैक सी यहाँ पे है, कैस्पियन सी यहाँ पे है, अरल सी यहाँ पे है, ठीक है, भूमध्य सागर यहाँ पे, तो इनका भी फ़ायदा मिलता है। तो एक तो मैपिंग यहाँ पे करनी है आपको ताकि सामने रहेगी, आप उनको बार बार याद रखोगे ना, गोला कर देना या उन पर लिख देना कोई भी चीज़ आपको लिखनी है, या जियोपॉलिटिक्स की कोई भी आप करंट अफेयर कहीं चर्चा में रहता है, कहीं कोई भी शहर चर्चा में रहता है कि वहाँ पे ऐसी घटनाएं घट रही है, तो एक तो इसका माध्यम से आप फ़ायदा उठा सकते हो। एक आप ये कर सकते हो, एक आप ऐसा कर सकते हो जैसे ऐसे कोई नोट पैड आते हैं ना, स्टिकर टाइप के आते हैं, तो आप उनको साथ में रखा करो अपने, आपने कुछ भी इस पर नोट्स बनाया, जो भी आपने नोट्स बनाए और उनको फिर अपने मैप के चिपका दिया करो ऐसे, है ना। बहुत सारी चीज़ें होती हैं मतलब यहाँ पर लिखने की। इस पर क्या होता है, जो भी डाटा फैक्ट वगैरह आप यहाँ पे लिखते हो आपके सामने, आप अक्सर देखा होगा आपने बहुत सारे टॉपर्स ऐसा करते हैं कि कुछ अपने छोटे छोटे नोट्स बना के, और यहाँ पे कीवर्ड में नोट्स बनाया करो। जैसे अभी कोई भी इंडेक्स रिपोर्ट वगैरह होती है उनको आप यहाँ पे लिख सकते हो, चिपका सकते हो, इसका भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। याद रखने में इसलिए बेनिफिट मिलता है कि कोई भी चीज़ जो होती है ना वो आपके सामने रहेगी, बार बार रिविजन करोगे ना तो वो चीज़ याद रहेगी, रट्टा मारने की आवश्यकता नहीं है, बार बार उनको पढ़ना आपको, ठीक है। तो आगे हम देखते हैं एक तरीका और हमारे पास, एक सबसे बेस्ट तरीका जो मुझे लगता है, जैसे ये वाइट बोर्ड है, पेपर वाइट बोल बोर्ड बोलते हैं इसको ना, बहुत ही सस्ता आता है मार्केट में, सौ डेढ़ सौ रुपये आप अपनी दुकानों में देखना या ऑनलाइन इनको परचेज कर सकते हो आप। तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा मुझे क्या लगता है, जैसे मैं जो भी पढ़ रहा हूँ, सबसे पहले मैंने अपने नोट्स बनाए, न्यूज़पेपर से बनाए या करंट अफेयर से जो भी नोट्स बनाए, उन नोट्स को मैं रिवीजन करने के लिए क्या करता हूँ, इस पर लिख देता हूँ। जैसे अभी आपने देखा हो कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, आप आपने देखा कि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं प्रीलिम्स में जिनके फैक्ट और डाटा में याद रखने होते हैं। जैसे अभी एच जो है, इसमें 2020-21 में अभी क्या चल रहा है इंडिया का, ये आपको देखना होता है। आपने लगा दिया कि भाई इसमें भारत का लगभग 131, ये जो भी लगभग नहीं, इसमें जो भी फिक्स आपका वो आपने लिख दिया। जैसे इसके अलावा इनोवेशन इंडेक्स में भी क्या चल रहा है, हैप्पीनेस इंडेक्स में इसमें क्या चल रहा है। इसके अलावा आपके जो भी मतलब शिक्षा के डाटा हैं, ठीक है, स्वास्थ्य के जो डाटा होते हैं इसमें, जिनको अपने बार बार याद रखना पड़ता है, प्री और मेंस के एग्जाम में बार बार याद रखना पड़ता है, ऐसे डाटा को आप चिपका सकते हो। कई बार ऐसे होते हैं डायग्राम ऐसे होते हैं जिनको आपको मेंस के एग्जाम में इस्तेमाल करना है, न्यूज़पेपर में ऐसे डायग्राम आते हैं, जैसे ऐसे डायग्राम आते रहते हैं ना कई बार, जिनको हमें यूज में लेना होता है, वहाँ पे आपको क्या लिखना होता है, ठीक है, उनको आप बना सकते हो। पहले से बना के तैयार रखोगे ना ऐसी चीज़ें, आपकी प्री और मेंस में बहुत ज़्यादा हेल्प देगी। अक्सर मैं क्या करता हूँ, प्री से पहले जैसे मेरे पास ऐसे रूम में तीन चार चार्ट होते हैं जिनको मैं फुल भर के रखता हूँ, करंट अफेयर की छोटी छोटी बातें लिखता हूँ, बिल्कुल जैसे मैं एक लाइन के अंदर इतने फैक्ट लिख दूंगा यहाँ पे, छोटे छोटे अक्षरों में फैक्ट लिख दूंगा यहाँ पे ऐसे करके। तो ये मेरे चार्ट मतलब एक मेरा चार्ट लगभग सौ मतलब चीज़ों को समा समाता है एक तरह से अपने आप में, कि सौ चीज़ें मैं इस पर लिख के रखूँगा, वो सौ चीज़ें मैं बार बार रिविजन करूँगा, सुबह शाम उठते बैठते कभी कभी ऐसे जाते समय इंपॉर्टेंट चीज़ें रखूँगा यहाँ पे, है ना, तो मुझे याद रह जाएगी वो, कभी उनको भूलूंगा नहीं मैं। मेंस में मैं क्या करता हूँ, जैसे मेरे पास ऐसे वाइट चार्ट चार होते हैं मेंस में, और मैं G S first one two three के जो भी मुझे याद रखने वाली चीज़ें हैं, क्योंकि यार इतना वाइड सिलेबस अपना याद रखना बहुत मुश्किल काम होता है, नो डाउट सबके साथ ये समस्या आती है। दो तरीके हैं, एक तो अपनी दीवार के सामने ऐसी चीज़ें रखो, ठीक है, जिन पे ऐसी चीज़ें लिखी हो, आप चाहो तो ना, जरूरी नहीं इसको रखो, आप एक काम ये भी कर सकते हो, जैसे आपने जो नोट्स बनाए पेज में नोट्स बना लिए, पेज चिपका लो अपने सामने, ठीक है, ये भी एक अच्छा आपके पास माध्यम है कि आप ये चार्ट वगैरह नहीं खरीदते हो तो आप ये ले आओ, मतलब अपने जो स्टिक नोट्स होते हैं छोटे वाले, या आप अपने घर पे अपने पेज बना के ऐसे सामने वो कर सकते हो। जैसे आप यहाँ पे देखना, ये एस डी जी लक्ष्य है, सबको पता है एस डी जी लक्ष्य हमारी मेंस के एग्जाम के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, जी एस के पेपर में कितना हमें इस्तेमाल करना होता है, एक से लेकर सत्रह तक एस डी जी हमारे लक्ष्य हैं, तो कभी याद रहेंगे ये, बार बार आप देखोगे ना दीवार पे सामने चिपके होंगे, जैसे मैंने चिपका रखा है यहाँ पे, अभी तो मैंने इन चीज़ों को साफ कर रखा है, यहाँ पे चीज़ें चिपका नहीं रखी, लेकिन जब जब भी मेरा मेन्स एग्जाम पास में होता है तो तब उस रूम में मतलब देखने लायक होता है कि पूरा रूम कैसे भरा है एकदम चीज़ों से, है ना, हर जगह मतलब मैंने चीज़ें चिपका रखी है, और यही यार हेल्प करता है, इसी ने मेरा हेल्प किया कि चार बार प्री निकला है, इसी वजह से निकला है कि चार बार आसानी से प्री क्यों निकला, क्योंकि स्मार्ट तरीके होते हैं। और मेंस के तीन बार मेरा मेंस निकला है, और मेंस में स्कोर भी आठ सौ इक्कीस वगैरह, मैं जी एस में भी मेरे हिंदी माध्यम में चार सौ पंद्रह आए हुए, ऐसे राइटिंग में वन फिफ्टी सेवन है, एथिक्स में वन ट्वेंटी सिक्स है। तो यही कारण है कि यार ये प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, सामान्य चीज़ें हैं, आपको लगता है कि यार इनके लिए वीडियो क्या बनाएं, लेकिन आप लोगों का ये कमेंट था कि सर याद कैसे रखें, तो मेरे हिसाब से याद रखने का इससे बेस्ट कोई फार्मूला नहीं हो सकता। एक होता है कि रफ कॉपी लेके भी आप बार बार उसमें लिख लिख के याद कर सकते हो, वो भी तरीका है, लेकिन उस तरीके से ज़्यादा इफेक्टिव तरीका ये है कि आप दीवार पर जो भी आपके पास चीज़ें हैं ना उन पर लिख लो, उनको सामने रखोगे, सात दिन के बाद में वो चीज़ हमेशा के लिए आपके माइंड में चली जाएगी, कभी भूलोगे नहीं उस चीज़ को। तो ये एक छोटा सा lesson था।
पसंद आए इसको लाइक करना। एक चीज़ और बताऊँ, ये जितनी भी चीज़ें मैंने बोली है, जैसे मैंने ये नोट्स बोले हैं, ये जितने भी पेन वगैरह मैंने यूज़ में लिए हैं, ठीक है, आप चाहो तो अपनी दीवार पे ऐसे इनको भी हाईलाइट कर सकते हो कि आप जो भी चीज़ें पढ़ रहे हो उनको हाईलाइट करके आपने सामने लगा दिया। एस डी लक्ष्य वन में क्या है, ये हमेशा मुझे याद रखना पड़ता है। जैसे मेंस के एग्जाम मैंने देखा कि अक्सर हम निष्कर्ष निष्कर्ष में लिखते हैं कि एस डी लक्ष्य में ये बात की गई है, ऐसे राइटिंग में भी एस डी लक्ष्यों की बात करते हैं। तो ये जितनी भी चीज़ें हैं इनका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप चाहो तो यहाँ से ऑनलाइन भी वो बाय कर सकते हो। अदरवाइज आपके आसपास बुक शॉप है जहाँ पर सस्ते में मिलता है, तो वहाँ से भी ये मैप वगैरह मतलब पेन, ये छोटी छोटी चीज़ें आप कर सकते हो, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और ऑनलाइन खरीदना चाहो तो नीचे लिंक दिया हुआ है, ठीक है, आप परचेज कर सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद।